इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. डाइबेटरोल टेबलेट मधुमेह विरोधी दवाओं के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंध रखता है. यह वयसकों में टाइब दो मधुमेह के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का एक सयोजन है. यह मधुमेह वाले लोगों में रक्ट शरकरा के स्थर को नियंत्रत करने में मदद करता है. डाइबेटरोल टेबलेट को खाने के साथ ही लेना चाहिए. सबसे अधिक लाब पाने के लिए इसे नियमित रूप से प्रतीक दिन एक ही समय पर लें. आपका डाइब करेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर आपके रक्ट शरकरा के स्थर के अनुसार काम करने के तरीके के अनुसार बदल सकती है. भले ही आपको अच्छा लगे या आपका ब्लड शुकर लेवल नियंत्रित हो इस दवा को लेते रहें. यदि आप अपने चिकित्सक से परामर्ष के बिना इसे रोक देते हैं, तो आपके रक्ट शरकरा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षती, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान का खत्रा हो सकता है. याद रखे कि यह एक उपचार कारेक्रम का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए. आपकी जीवनशेली मधुमे को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. डाय बैट्रोल टेबलेट का सबसे आम दुषप्रभाव निम्न रक्ट शरकरा का स्तर, यानी की हाइपोग्लाइसीमिया है. सुनिश्चित करें कि आप निम्न रक्ट शरकरा के स्तर के लक्षणों को पहचानते हैं, जैसे पसीना, चक्कराना, सिर्दर्द और कपकपी और इससे निपटना जानते हैं. इसे रोकने के लिए नियमित भोजन करना महत्वपून है और हमेशा आपने साथ शरकरा युक्ट भोजन या हलों का रस जैसे ग्लूकोस का तेजी से काम करने वाला स्रोत रखें. शराब पीने से आपके निम्न रख्ट शरकरा के स्तर का खत्रा भी बढ़ सकता है और इससे बचना चाहिए. अन्य दुश प्रभाव जो इस दवा को लेने पर देखे जा सकते हैं, उनमें स्वाद में बदलाव, जी मिचलाना, दस्थ, पेट दर्ड, सिर्दर्ड और उपरी श्वास नलिका में संक्रमन शामिल हैं. कुछ लोगों को लग सकता है कि उन्होंने इस दवा से वजन बढ़ाया है. यदि आपको टाइप एक डाइबिटीज मिलिटिस है, यदि आपको डाइबिटिक कीटो एसिडोसिस, यानि की आपके रक्त में एसिड का उच्चस्तर है, या यदि आपको किड्नी या लीव की गंभीर बीमारी है, तो आपको इसे नहीं लेना चाहिए. इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको कभी हृदे रोग हुआ है. ये उप्यूक्त नहीं हो सकता है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अप के रक्ट शरकरा के स्तर की नियमित रूप से जांच की जानी चाहिए और आपका डॉक्टर आपके रक्ट कोशिकाओं की संख्या और यकृत के कारे की निगरानी के लिए रक्ट परीक्षन की सलाह भी दे सकता है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.